नमस्कार दोस्तों, Nilam Garden Tips में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो यहाँ पर जैसे प्लांट मैं लाई हूँ दोस्तों, ये मेरा जो है ये हाइब्रिड का गुलाब है और ये बहुत सुंदर फ्लावरिंग करता है, बहुत फूल देता है। अगर आपका प्लांट में फ्लावरिंग नहीं हो रहा है या आपका फूल कलियाँ नहीं बन रही है तो इसमें मैं आज जो खाद बताऊंगी उसके बाद आप यूज करें तो इससे ज़्यादा फ्लावरिंग भी होगा और ग्रोथ विकास भी बढ़ेगा। तो दोस्तों जैसे यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ दो फूल खिला हुआ है और ऊपर की ओर भी फूल खिला हुआ है। तो इसका ब्रांच पहले देखिए कि ये मैं जो लगाई थी दोस्तों, ये आपका साल भर पुराना है और इससे मैं बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग ले ले चुकी हूँ। और इसमें आपको ज़्यादा ब्रांच में बढ़ाने के लिए क्या करती हूँ इसके बारे में भी दिखाऊंगी कि मैं इसे कैसे ज़्यादा से ज़्यादा फूल लेती हूँ। और अगर आपका कलिया फूल बनने से पहले ही गिर जा रहा है या आपका जो भी आपका देखे कि ब्रांच नहीं बढ़ रहा है, तो आपको सबसे पहले क्या करनी होगी कि आपको सबसे पहले मिट्टी को देखनी होती है कि मिट्टी मेरा कैसा है। अगर आप बेस इसे अच्छा देंगे तो आपका फ्लावरिंग आने से कोई भी नहीं रोक सकता है। तो बेस का मतलब हुआ कि जैसे ही कोई बच्चा जन्म लेता है तो जिस तरह से उसे परवरिश करते हैं आप, उस तरह से उसकी आदत हो जाती है। तो इसी तरह से पौधा को है कि अगर आप ग्रोथ उसकी कैसी बढ़ने के लिए मिट्टी दे रहे हैं, अगर मिट्टी अच्छी होगी तो आपका आगे चल के विकास फूल आने से कोई नहीं रोकेगा। अगर नहीं तो आपका ये पौधा आपका किस मिट्टी में है उसके अनुसार ही ये आगे की ओर जाती है। अगर ज़मीन में रहता है तो इसे कोई बात नहीं रहता है, ज़मीन में आपका कैसे भी पौधा चल जाता है, लेकिन गमला में सीमित मिट्टी होने के कारण, सीमित fertilizer होने का कारण ही आपका क्या होता है कि इसको बढ़ने के लिए हमारे ऊपर ये निर्भर रहता है कि हम कैसे करें। तो पौधा भी अगर गमला में लगता है तो हमारे ऊपर निर्भर रहता है दोस्तों कि इसको हम कितना भोजन दें, पानी दें, क्या करें क्या नहीं, देखभाल करना हम लोग का जिम्मेवारी होता है। तो इसलिए पौधा अगर गमला में आप लगाए हैं तो सबसे पहले इसे पॉट को साइज चूज करें। अगर हाइब्रिड आप लगाए हैं तो हाइब्रिड में क्या होता है, इसकी देख रेख ज़्यादा करनी पड़ती है, थोड़ा ध्यान कर देना पड़ता है, क्योंकि अगर देसी आप rose लगाते हैं तो देसी rose में उतना केयर नहीं रहता है। तो दोस्तों इसको जैसे देख रहे हैं कि यहाँ पर पत्ती में यहाँ कुछ कीड़ा लगा हुआ है, जैसे पत्ती काला होने लगा है धीरे धीरे, तो अभी आप इसको तैयार करेंगे तो आपका और भी ज़्यादा इसमें फूल आएगा। क्योंकि जैसे आपको देख रहे हैं कि अक्टूबर का महीना चल रहा है, अक्टूबर में इसे आप कुछ काम करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग आप, आप जनवरी फरवरी तक ले सकते हैं। तो इसका अब सीज़न ज़्यादा हो गया दोस्तों, आ गया है सीज़न, और इससे आप फ्लावरिंग के लिए क्या करें कि इसको सबसे पहले मिट्टी को आप चेक करें।
तो सबसे पहले पौधा को पहले चेक करें और चेक करने के बाद देखें कि इसकी ब्रांचेस बढ़ने के लिए आपको कट कैसे तो जब फूल खिल जाए तो थोड़ा सा नीचे से आप इसे कट करें और पूरी तरह से अगर पौधा आपका छोटा तो हल्की प्रूनिंग करें।
तो मिट्टी आप कौन सा लगाए हैं उसे तो मैं नहीं जानती, लेकिन अगर मैं जो लगाई हूँ उससे क्या कर रही हूँ कि अगर आप कोई भी मिट्टी लगाए हैं ग्रोथ नहीं बढ़ रहा है तो आप इसको चार इंच अंदर तक गहराई गुड़ाई करें।
अगर आपका पौधा बड़ा है, मेच्योर है तो इसको हार्ड प्रूनिंग करें।
और गुड़ाई करने के बाद उस मिट्टी को आप निकाल दें। और जब मिट्टी में आप फिर हल्का मिट्टी बनाएं, इसके लिए हल्की मिट्टी बहुत अच्छी होती है।
लेकिन जैसे जैसे आपको देखना चाहिए कि हमें इसमें क्या ज़रूरत है, तो उसके अनुसार पौधा को आप कट करें।
अब कीड़ा मकोड़ा के लिए इसमें क्या होता है कि आप बहुत ज़्यादा इसमें मकड़ी लग जाता है, जाली लग जाता है, पत्ती के अंदर नीचे चूस लेता है रस और पौधा को मरने के कगार पर छोड़ देता है।
और जहाँ पर आप पौधा को कट करें वहाँ पर आप हल्दी या फंगिसाइड लगाएं। तो दोस्तों कोई भी ब्रांच अगर बढ़ती है उसी पर फूल आएगी आपको।
तो वह जहाँ तहाँ आप देखें तो उसे तोड़ दे और तोड़कर हटा दे।
न्यू न्यू ग्रोथ उसी पर होगी और उसी पर आपको फूल भी आती है।
अगर ज़्यादा मात्रा में है तो इसे आप करें।
तो इस तरह से आप फंगिसाइड या नीम ऑयल जरूर यूज करें।
आप कट करने के बाद फूल ज़्यादा दिन तक है तो उसको भी आप तोड़ दिया करें।
इसको मिट्टी को जब आप गुड़ाई करेंगे उसके बाद क्या करना है दोस्तों कि इसमें आप चार इंच जब गुड़ाई करेंगे तो इसको एक दिन के लिए छोड़ दें।
तो दोस्तों इस तरह से आपको पौधा को करनी है। उसके बाद आपको अगर ज़्यादा दिन का फूल है तो उसे जरूर हटा दें, क्योंकि अगर नहीं हटाएंगे तो इसमें आपको सीड बनने लगेगा, तो सारा ग्रोथ रोक के इसमें लग जाता है।
एक दिन जब छूट जाएगा उसके बाद आप।
पौधा इस तरफ खींचा जाता है और बीज बनाने के लिए ये आपको पूरा तरह से ताकत लगा देता है। तो इस तरह से नहीं होने दे। अब मिट्टी में जो भी है उसको हटा दे। हटाने के बाद गुड़ाई करने के बाद इसमें आप फर्टिलाइज़र कुछ ऐड करें। और सबसे पहले जैसे यहाँ संतरा के छिलका देख रहे हैं, तो इससे क्या होता है कि सॉइल आपको एसिडिक होता है। संतरा हो या नींबू हो, कोई चीज़ का है, अगर आप घर में यूज कर रहे हैं तो उसे इसी में चाहे आप पानी में डिप करके डालें या आप इसी मिट्टी में आप नीचे की ओर दबा दें तो भी ये धीरे धीरे फर्टिलाइज़र आपका हो जाएगा और ये आपका एसिडिक सॉइल हो जाता है। तो अगर गुड़हल हो, गुलाब हो, कोई चीज़ हो, उसमें इस तरह से नींबू को छिलका को या संतरा को छिलका को आप डालकर गाड़ दें और ऊपर से मिट्टी से ढक दें तो आपका सॉइल एसिडिक हो जाएगा। एसिडिक सॉइल गुड़हल गुलाब जरूरी रहता है। इसके लिए आप अगर कोई भी खाद डालते हैं, एसिडिक सॉइल नहीं है तो आपका फूल नहीं खिल पाएगा, फर्टिलाइज़र का कोई असर नहीं होता है। तो दोस्तों इस तरह से एसिडिक सॉइल बनाने के लिए सूखी हुई चाय की पत्ती भी आप डाल सकते हैं या आप विनेगर भी डाल सकते हैं। तो दोस्तों एक लीटर पानी में एक चम्मच आप एप्पल साइडर विनेगर ले या वाइट विनेगर ले, कोई भी लेकर आप एक लीटर एक महीना में डाल दीजिए। उसके बाद आपको जो भी मैं खाद बता रही हूँ उसको यूज करें तो आपका तो पूरा फूलों से गमला भरा रहेगा और फूल आने से कोई नहीं रोकेगा। हजार फूल आपको गमला में प्राप्त होगा। दोस्तों मेरा आगे आगे वीडियो देखिए कि मेरा फूल कितना ज़्यादा फुलाता है। अब फूल से पत्ती ज़्यादा नहीं रहता है लेकिन फूल बहुत ज़्यादा रहता है। तो आप आगे के वीडियो गुलाब का देख सकते हैं, मैं डाली हुई हूँ कि कितना फूल आता है।
तो दोस्तों इस तरह से अगर करेंगे, उसके बाद आपको अभी जो तैयार करेंगे, जब मिट्टी आपका सूख जाए या दूसरा मिट्टी हो तो आप इसे चार इंच गुड़ाई करने के बाद इसमें क्या करना है कि आपको नारियल का छिलका का चूरन थोड़ा सा लेना है और इसमें बर्मी कंपोस्ट एक मुट्ठी लीजिए और थोड़ा सा आप एक चम्मच आप सूखा चाहे तो क्रश किया हुआ, नहीं तो गीला होगा तो गीला भी आप आप सरसों खली का जो मस्टर्ड केक बोलते हैं उसको ले लीजिए और डीएपी का दाना थोड़ा सा ले लें। आप दस दाना पॉट अगर दस इंच का है तो, मेरा तो सोलह इंच का है तो दस बारह दाना इसमें डाल देंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। और इसको आप डालकर ऊपर से फिर मिट्टी फिल कर दें। फिर इसके बाद आप देखिएगा कि नवंबर आते आते कितना इसमें ब्रांच हो गया है और पूरी तरह से आपका ब्रांच पूरा चारों तरफ से आएगा, फूल कलियों से भरने लगेगा। अगर पौधा इस तरह से आप तैयार करेंगे दोस्तों तो बहुत ज़्यादा इसमें फ्लावरिंग होगी। और आपको अगर एक आध फूल खिल रहा है तो उसको अभी तोड़ दे, अभी फूल प्राप्त करने की कोई ज़रूरत नहीं है, नहीं तो एक फूल लेगा तो आपका एनर्जी इधर वेस्ट करेगा। इसलिए छोटा-छोटा फूल को अभी जो भी होगा उसे कट कर दें और कट कर कर हटा दें। तो इस तरह से अगर करते हैं तो हज़ार फूल आप गमला में ही ले लेंगे और बहुत सुंदर गुलाब, गुलाब तो फूलों का राजा होता है। तो दोस्तों अगर इस तरह से फॉलो करेंगे तो आपको भी फूलों से गमला भरेगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें दोस्तों।